आज हम बात करेंगे monocarpic एंड polycarpic के बारे में। monocarpic क्या है, polycarpic किसे कहते हैं, monocarpic और polycarpic में डिफरेंस क्या है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। Monocarpic plant in which flowering and fruiting takes place only once in whole life span, means कि उसके पूरे जीवन काल में सिर्फ एक ही बार फ्लावरिंग और फ्रूटिंग होगा, वैसे प्लांट्स को क्या कहेंगे, monocarpic. Okay, plant in which flowering and fruiting takes place many times in whole life span, means कि उसके पूरे जीवन काल में, में फ्रूटिंग और फ्लावरिंग बहुत बार होगा तो उसे क्या कहेंगे, polycarpic. monocarpic में क्या हो गया, फ्रूटिंग और फ्लावरिंग एक ही बार हुआ पूरे जीवन में, और polycarpic में क्या हुआ, फ्रूटिंग फ्लावरिंग बहुत बार हुआ उसके पूरे जीवन काल में। ये नहीं कह रहे हैं कि पूरे मीन्स एक साल में, इसके पूरे जीवन काल में, वो एक साल का हो या दो साल का हो। ओके, ठीक है। अब क्या है monocarpic में क्या है, plant which produce seeds once in their life span, वैसा प्लांट जो कि अपने जीवन काल में, अपने पूरे लाइफ स्पैन में एक ही बार सीड प्रोड्यूस कर रहा है, उसको मोनिका, monocarpic कहेंगे। और वैसा प्लांट जो which produce seeds many times in their life cycle, वैसा प्लांट जो सीड प्रोड्यूस कर रहा है बहुत बार, वो पूरे अपने जीवन में, वैसा प्लांट जो सीड बहुत बार प्रोड्यूस कर रहा है अपने पूरे जीवन काल में, उसे polycarpic कहेंगे। उसके बाद है monocarpic, they die after flowering. आप पूरे फ्लावरिंग हो जाता है उसके बाद monocarpic plants क्या होता है, डाई कर जाता है, मीन्स मर जाता है। polycarpic में क्या हो गया, they do not die after flowering. Polycarpic जो है फ्लावरिंग करने के बाद भी नहीं मरता, क्योंकि उससे क्या है, वो मेनी टाइम्स फ्रूटिंग और फ्लावरिंग करता है, तो उसको क्या करना है, आ, आगे भी अपने कंटिन्यूस करना है फ्लावरिंग और फ्रूटिंग को, इसलिए उसको जिंदा रहना जरूरी है। So they do not die after flowering, means कि फ्लावरिंग के बाद भी वो नहीं मरता है। ओके, यदि आप एनुअल और या पे और पेरेनियल वाला वीडियो नहीं देखे हो तो आप प्लीज़ जाकर वहाँ देखना, उसके उसे देखने के बाद ये चीज़ें ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी। Okay okay, next is reproduction takes place once in life life time. Reproduction जो है इसके पूरे जीवन में एक ही बार करता है। ओके, तब तो एक ही बार सीड प्रोड्यूस करता है, रिप्रोडक्शन होगा तभी तो सीड एक प्रोड्यूस होता है। तो क्या हो गया कि रिप्रोडक्शन एक बार करेगा तो सीड भी क्या होगा, एक ही बार प्रोड्यूस करे होगा। ओके, एंड इसमें क्या कर रहा है polycarpic में कि reproduction takes place many times, वही बात हुआ कि रिप्रोडक्शन बहुत बार करेगा तब सीड्स भी बहुत बार बनेगा। ओके, monocarpic में एग्जाम्पल है क्या, annual plants and biennial plants. आप प्लीज़ वो वीडियो जाकर ज़रूर देखना, एनुअल बायनियल एंड पेरेनियल, उसमें मैंने बहुत अच्छे से एनुअल बायनियल पेरेनियल को समझाया है। ओके, अब आ जाता है कि एनुअल बायनियल एनुअल प्लांट्स आते हैं इसमें और बायनियल प्लांट्स आते हैं इसमें। ओके, और क्या है इसका example, rice, wheat, radish, carrot and bamboo. मैं आगे नेक्स्ट वीडियो में ट्रिक्स भी लाने वाली हूँ, monocarpic, polycarpic, annual, biennial, perennial सारे सारे में ट्रिक्स के साथ एग्जाम्पल को याद करेंगे। ओके, तो वीडियो ज़रूर देख लेना। Okay, rice, wheat, radish, carrot, bamboo, ये सब एग्जाम्पल क्या हो गया monocarpic का। एंड, uh, इसमें क्या हो गया, उम, किसमें, polycarpic में पेरेनियल प्लांट्स आता है, apple, mango, grapes and orange. इसमें आप ऐसे याद कर सकते हो कि, अ, ये क्या है, सीरियल्स है, राइस और व्हीट, तो हम याद कर लेंगे जैसे राइस और व्हीट से सीरियल्स था उसमें, और रेडिश और कैरेट मिलता जुलता है और उसका शेप भी देखने में एक ही जैसा लगता है रेडिश और कैरेट का, तो वैसे भी याद कर सकते हैं। और बैम्बो, बैम्बो जो बाँस होता है उसको कहते हैं। एंड इसमें आ, सारा फ्रूट्स आ गया किसमें, polycarpic में, एप्पल, मैंगो, ग्रेप्स, ऑरेंज। आप देखे होंगे मैंगो से तो आप याद कर सकते हो इसका एग्जाम्पल कि बहुत, अ, एक ही प्लांट से हम लोग सालों साल आ, आम का फल खाते हैं, आम फल खाते हैं, मीन्स आम का फ्रूट खाते हैं। ओके, ग्रेप्स एंड ऑरेंज में आ गया।
अब क्या है कि बैम्बो कह रहा है कि एक पेरेनियल प्लांट है। क्यों यहाँ नोट लगा है कि एक्चुअली monocarpic में एनुअल और बाइनियल प्लांट्स आते हैं, बट एग्जाम्पल में यहाँ बैम्बो है जो कि एक पेरेनियल प्लांट है, इसलिए यहाँ इम्पोर्टेंट एक्सेप्शन है कि बैम्बो पेरेनियल होकर के भी monocarpic है। होप कि आपको ये monocarpic एंड polycarpic अच्छे से समझ आया होगा। देन प्लीज़ लाइक कर देना वीडियो को, subscribe कर देना चैनल को। Thank you.